गुड मॉनिंग एवरिवन, UPPCS की प्रार्मभीक परिक्षा जो है वो दो चरणों में कम्प्लीट हो गई है 866 टेस्ट की हमने सीरीज चलाई थी पिछले 7 से 8 महीनों में जिन में से हमने 3500 प्रश्णों को कवर किया था जिसने भी एक्जाम दिया होगा रेगुलर्टी टेस्ट फोलो किया होंगे सारे के सारे तो लगभग 140 से उपर उसको प्रश्ण वहाँ पर मिल गया होंगे हर वो चीज इंपोर्टेंट है जो पहली है इंडिया में चाहें वो सुकुमार सैंसर रिलेटेड आई हो मेकांग रिवर से आया हो तीस्ता से आया हो यह सब कबर कराया लगभग 33-34 प्रश्ण करंट के आये थे सारे कबर थे वो पॉलिटी के आये थे 25-27 प्रश्ण ठीक है और उसमें यूपी की करंट थी 7-9 प्रश्ण कोई भी विदेश यात्री जो भारत आया या भारत के प्रधानमंत्री कहीं गई किस देश से आ रहा है वो यह तक पूछा गया है एक्जाम में ठीक है पूरे साल की करंट अफेर्स कम से कम एक साल की करंट अफेर्स इस पेपर में आई है है इस दीम जरूरी होती हैगजाम में चाहें वह जयब मिथा की हो विश्वजल दिवस की हो टीवी उनमुलन की हो सब कराई थी एक एक कर ती कि लिएक और के कोस्षन करें Ты पूं सारई प्रफ्रैंशन प्रिवीए सेर के तो जो सीदे सीदे पूछे गए यूपी के एक्जाम में पहले पूछे गए हूँ एलिमिनेशन मेथेड से कई प्रशन कट रहे थे तो चलिए एक हलका सा एकस्पिलेशन के साथ सबके आंसर एक बार देख लेते हैं वैसे तो सभी ना एकस्पिलेशन मिलाए लिए होंगे तो पहला प्रशन था एक कि यह सी सैट है ठीक है थोड़ अथी बिर्वाती से चलेंगे एक प्रशन था दुहार 19-10 के इंगलिस वाला भी देख लेते हैं तो है निम्रेखत मैं से किससे भारत का व्यापार सेश अधेक के सरवाधेक रहा तो व्यापार सेश अधेक की बात हो रही है ठीक है ट्रेड वैलेंस सर्प्लस तो इसका उत्तर यूएस से है संयुक्त राज अमेरिका अगर नॉर्मल ट्रेड होता हुद पूछा जाता तो ची मुक्त बनॉक्त परिकिन इहां उत्तर हो झाल तो यहां उत्तर हो जाता लेकिन यूसे सई है उत्तर है अब अर्लांटिक महासागर से ठीक है इस तरह पाता है और सर्दियों वर्षा होती है ये वाकि नीती आयोग दोरा एक प्रश्ण था चलाए जा रहे हैं अकामसी जिलाकारिकरम के अंतरकत उत्तर प्रदेश के कितने जिलों को जून 2021 में सामिल किया गया है तो इसका उत्तर है आठ जिले है ओद स्टbok और नेक्स्ट है भारत के राश्ण पती के विषेज अभिवाशन के संतर में निम्रकत मैं से कौन सा कथन सừa है पहले स्टेटमेंट है राश्च्ट्पती के साधार निरौचन ये पत्षात परथम सत्र और सत्र के अरंब में संसत्र के दोनों सत्रों की ब देखें दोनों के दोनों statement correct हैं और C है इसका अंसर कि एक प्रश्न था मॉलिक करते हैं यूपी PCS में स्टेट PCS में मॉलिक करतव से related मूल अधिकारों से related राजी के नीतरी निसक्त ततों से related एक प्रेशन आता ही आता है तो 11 मूल करता है हमारे संबेधान में अनुच्छेद 51 कि ए में उनका बढ़न है ठीक है ए से लेकर क्लॉज ए से लेकर के तक 11 अब उसमें संबेधान का पालन करें इसकी आदर्सों का समान करें संपति की सुरक्षा पेगानिक दरश्टी कौन भी है आम चुनाबा में मद्दान जैसा कोई नहीं है तो ए है इस कांजर कोविड-19 की दूसी लहर के समय किस अंस्थाने नाइट्रोजन जनरेटर को ऑक्सियन जनरेटर में बदलने का परदर्शन किया तो यह किया था आई इसका उत्तर हो जाएगा communication 9 भारत में मंत्री परिश्द सामय करूप से लोकसभा और राजसभा नहीं राजसभा नहीं होगा इसमें कि वर्लोक्सभा के पृति जिम्यतार होती है ठीक है और लोक्सभा राजसभा दोनों के सबस्रसे संक्री मंत्री क्या संग सरकार में मंत् प्राश्वा प्राश्ण है कि 27-28 जुलाई 22 को एक देश के विदेश मंत्री एंथोनी तो है नहीं वो पहले हैं एंटोनी एंटोनी बिलकेंज ठीक है भारत आये थे पूछा है यह दो दिवसे यात्रा पर आये थे और यह किस देश से संबंद रखते हैं अब उस समय कोविड का टाइम है ठीक है यूके बेंद था और फ्रांस बेंद तो संयुक्त राज अमेरिका इसका अंसर है ठीक है यूएसे के थे क्यारवा प्रश्ण है सामाजिक विकास की इतीन वस्थाओं का सिद्धान्त मूलते किसने प्रतिपादित किया तो इसका उत्तर ना तो हर्बार्ड स्पेंसर है ना कारलमाक्स है इसका उत्तर है अगस्थ कामटे डी हैस कांसर और स्से का रिपीटट प्रश्ण है एक मुख्यमंत्री सक्षम सुपोशन्ड योजना है मुख्यमंत्री प्रवासी स्रमिक उद्धमिता विकास अभ्यान तो इसका अंसर क्या हो जागा अपसा नमबर वन एक दो तीन यह लॉंग नमलिकित में से किसका निरूपण है यह यूपी पीसेस में पहले कई बार पूछा रिपेटड है यह पुश्प कलिका है ठीक है और एससी का तो फेवरेट प्रस्ट नहीं है सीजी यल सीपी होगा अशे नमबर फोटीन है नम्हें तो कौको का पर्मुक उतपादक देश नहीं है तो कोको का परमुक उतपादक देश आइवरी कोस्ट भी है घाना भी है कैमरून भी है लात्विया यहाँ पर नहीं है रक्त में सरकरा का जो इस तरह सामनता प्रदर्शित किया जाता है देखिए जो ब्लेड प्रेसर जो नापते हैं ना वो तो M of FG होता है M of HG होता है लेकिन यहां रक्त में सरकरा बोल दा है ठीक है ग्लुकोस के बारे हम बात कर रहा है तो यह है मिलीग्राम प्रती डेसी लीटर के रूप में तो B हो जाएगा इसका अंसर वाकि ब्लू बेवी सिंड्रोम रिपीटेड है कई बार पहले एक्जाम में पूछा हुआ है नाइट्रिड है इसका उत्तर भारत में थोक मूली सूचकांग के आकड़े नमलकित में से कौन सा संस्थानिया कारेले जारी करता है तो Ministry of Commerce and Industry मतलब बाणिज और उद्द्योग मंत्राले है इसका उत्तर बोटुलिज्म क्या है बोटुलिज्म एक भोजबदार्द से होने वाला विशहला पाना है दुन्द उपर के एक और दो में था जल से तो कुछ होता नहीं है इसमें तो भोजबदार्द से होने वाला ये विशहला पाना है भारा सरकार के संस्कृति मंत्राले ने आजादी का अमरत महतसब के एक अंग के रूप में जून दोहार 21 में सहीद राम परशाद बिसमीर की जैनती उत्तर प्रदेश में नमर के तुमें से किस इस्थान पराम में होना ही थी देखें पिछले हेपते ये प्रश्ण कराया गया है यह प्रश्ण को भीषे टेस्ट में और इसका उत्तर है साज अबडिया थी कि कॉझ में से कौनव फुर्दूश्ण का सूचक रुद्धृत्तoire लेंद करकर करके 50 बार बताया होगा लाइय। के प्लांट होते हैं ना तो ना केबल एसी ट्रेंड इंडक्टर है ठीक ना केबल एयर पॉलूशन है ठीक है बायू पुर्दूशन सूचक है बलकि एसी ट्रेंड इंडक्टर भी है ठीक है अमलबर्स सूचक भी है और बायू पुर्दूशन सूचक भी होते हैं लाइक इनके ट्लांट मैं कोकूशन नमबर 21 में एक जनजाती और स्थान से र्रेलेटर है देखें कोर्यार्ट जन जाती अलास्का लिखा इसके सामने तो यह गलत है पहला वाला कोर्यारक जियालास्का जब कि उयल से में जबकि कोर्यार जो जब जहती है वो रूस और यॉक्रेण में क्रासका में नहीं रूस यूक्रेट में पाई जाती है कि रिवोफ्लेवन की कमी से इनमें के तुमें से कौन सा रोग होता है तो रिवोफ्लेवन की कमी से यहां जो रोग हो जाएगा मतलब B2 की कमी से जो रोग पूछ रहा है वो हो जाएगा चेलोसिस ठीक है D हैस का अंसर D जितने भी बिटामिन है सबके के नाम पता होने चाहिए कि A का रेटिनॉल C का स्कॉर्बिक एसे D का केल्सी फेरोल E का टॉको फेरोल K का फ्लॉक्विनोन इंपोर्टन्ट है विस वोजोन दिवास बड़ा पूछा जाता था फहला UPPCS में 16 सितंबर को बनाया जाता है आज फिर पूछ लिया एक प्रश्ण था मेकांग रीवर से रिलेटेड दो स्टेटमेंट थे मेकांग का जो उद्गा में वो तिबबत के पठार से है कई वार इस पर प्रश्ण बनाया है और मेकांग का जो डेल्टा है वो दक्षणी कंबोडिया में इस तत है देखे इसमें पहला वाला तो करेक्ट हो जाएगा लेकिन दूसरा वाला गलत है मेकां का जो डेल्टा है ना वो दक्षणी कंबोडिया में नहीं है दक्षणी व्यतनाम में है ठीक है दक्षणी व्यतनाम में एक मैप देखते हैं इस रिलेटर्ड है देखिए यह है मेका यह यहां से आ रही है तिबबद प्लेटू से तिबबद प्लेटू से आ रही है उपर से अब यह आई नीचे यहां जब यह आद नीचे की तरह पाती है तो यह लाओस और थाइलेंड की सीमा पर बहती है यह दिख रहा होगा आपको ब्लू ब्लू लाओस और थाइलेंड की सीमा पर बहती है यह नीचे आती है नीचे जाकर यह कमबोडिया प्रवेस करती है कमबोडिया के नीचे जाकर यहां देखिए नीचे दक्षणी व्यतनाम यह यहां से यह इतना यह जो ब्लैक वाली लाइन है यह लाउस है ठीक है और यह जो है यह यह है थाइलेंड तो यहां सीमा पर बह रही है इसकी फिर उसके नीचे कमबोडिया प्रवेश करी कमबोडिया के बाद यह दक्षणी व्यतनाम में डेल्टा बन यह उपर से व्यत्नाम आ रहा देखिए नीचे तक जा रहा है दक्षणी व्यत्नाम में डिल्टा बना रही है ठीक है ना कि दक्षणी कंबोडिया में तो गल्याद दूसरा स्टेट्मेंट तो इसका जो आंसर हो जाएगा पहला करेक्ट है दूसरा है इनकरेक्ट यानि अप्सा नमबर बन है अब कौन सा सुमेलत नहीं है प्राबधान सरोत मौलिक अधिकार यूसे के संभिधान से लिए गया पचास वार बताया होगा राज्य के नित्री सकता तो आयर्लैंड से पहला करेक्ट दूसरा करेक्ट है केंद्र की अबसिष्ट सक्तियां ऑस्टिल्या से नहीं नहीं कनाड से लिए गई है आपातकाली 95 जर्मरी ठीक है सी गलत है कि कार्बन क्रेडिट की अबधारना जो है वो इसमें क्योटो प्रोटकॉल से संबन लेता है और नीती आयोग के स्टीजी सूचकांग से रिलेटेड तो कम से कम 4-5 वार प्रश्ण बराया होगा ठीक है टॉप पर कौ अंधर प्रदेश था गोवा था उत्राखंड था एक और था लेकिन गुजरात नहीं था तो यहां सही उत्तर क्या हो जाएगा क्या पूछा है कि स्टीजी अपने प्रदर्शन में देश के सीर से पांच राज्यों में समलित नहीं था ठीक है तो गुजरात नहीं है इसका अंसर क्या हो जाएगा अपसा नंबर गुजरात कि यह देखे जाए एक्समेलेशन कई बार बताई होगी टेस्स सीरीज में ठीक है एस्टीजी भारत सूच कांक में जो केरल है वह अग्रणी है उसका स्कोर कितना 75 स्कोर है और इसके पश्चाद हिमाचल प्रदेश और तमि नयाद रखेगा ठीक है यूँके पीस्टी होगा उसमें पूशा या सकता प्रशन और अंतिम इस्थान पर सबसे खराब पोजिशन पर बिहार है उसके बाद हार खंड असम और उत्तर प्रदेश अच्छा इसमें अग्रणी इसमें सामिल जो अग्रणी के इन्शाष्ट प प्राप्त करता नहीं रहा सेवंटे नाइन स्कोर है चंडीगडगा केरल का पिछत्तर तब यह लक्ष प्राप्त करता नहीं है और यूपी से रिलेटेड एक चीज़ याद रख लिए क्या पता समिक्षा दिखारी में पूछ ले कि SDG में उत्तर प्रदेश को जो है कि स्रे काड़ी में जो है यूपी को रखा जाएगा ठीक है तो अगर आप तीन पाई दन तक भी याद रखते तो इसको करेक्ट कर ले जाते हैं गुजरात है इसकांसर टॉप 5 में नहीं है तो तो प्रशन काल के ठीक बात का काल होता है एक प्रशनता उत्तर प्रदेश मुखे शोराजगार योशना 20へ 153 आवीदन भर्ने से पूरम निम्हें से कौन सा पाधरता का मांदर नहीं तो आयूसी मां 18-40 पर चाहिए नियुन्तम हाई स्कूल किया होना चाहिए किसी केंद्र सरकार या राज सरकार सोरजगार योजना में पंजीकरत नहीं होना चाहिए वो और यह के वली उपी के लोगों के लिए हैं थीक है भारत के किसी भी राज के नागरे को नहीं तो गलतर् रूस ने पारिश्तिक तंत्र में विभीद अभी आपस में एक दूसरे पर निर्वर नहीं करते इतनी बार बताया होगा किसी कного में अदा कि मतलब जैविग अजय सरस से कौन नहीं था प्रारंबिक सरस की बात हो रही है ठीक है 1926 में गटित होई थी तो भगत सिंग तो थे इसके यस्पाल भी थे और शबली दास भी थे लेकिन अम्बिका चक्रवर्ती जो है इसमें बाद में सामिल होए थे प्रारंबिक चर्ण में नहीं थे तो इसका अंसर हो जाएगा अम्बिका चक्रवर्ती किस इस्थान पर भारत में पर्थम नगर निगम इस्थापित किया गया था मद्रास में इस्थापित किया गया था कि पंद्रह सोले साल पहले है एक विटामिन से रिलेटर प्रेशन दूसरा प्रेशन आया था निम्द्विक पेंसे कौन सा यह कुम सईसों मिलत नहीं है अब देखिए इसमें जो है विटामिन सी नीवू में पाया जाता है विटामिन डी कार्ड मचली का तेल या सूरी के प्रकास में पाया ऐसा तो है नहीं एक चीज एक सी मिलेगी सूरी के प्रकास में मिलती है अंडे की जर्दी में भी मिलती है यलो वाला पार्ट जो होता है विटामिन ए के सामने संत्रा लिखा है तो विटामिन ए जो है वो तो सारे मीठे होते हैं खटे हैं तो संत्रा में पाएजाता है संत्रा में बिटामिन एफिर्ट भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी जील की बात हो रही है चिलका भी लिखा है कि देखे चिलका एक लैगून है भारत की खारे पानी की चिलका लैगून है और जील जो है अगर NCRT की किताब उठाके देखेंगे या लिूसेंट को देखेंगे तो सामबर ही सही उत्तर है ठीक है भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की जील है वो सामबर जील है राजस्तान की और इसका जो एरिया है वो 90 बर्ग मिल है और जो बात करेंगर चिलका की त भारत की सबसे बड़ी तटिये जील है ठीक है तटिये जील लेगून है तो इसका सही उत्तर क्या हो जागा सामबर है और बाकी अकास मेकले धी का कौन सा अनुच्छेद है अकास मेकले धी अकास इस तरह से रिलेट करके बतायोगा अकास और सड़ सट में सा का साउंड आ र की संचित ने दिया वो है 266 में अब इस्थानी अब अपने और इस्थान के नाम पूछे गे थे जैसे कि लेवेज के सामने स्पेन, ब्रिक फिल्डर आस्ट्रेलिया, ब्लैक रोलर, उत्री अमेरिका, शामल आस्ट्रेलिया, देखें लोबेज करेक्ट है इस्पेन में, ब्रि ठीक है, अरब किये यह, तो गलत है यहाँ पर D, नहीं लिखें वेज़े सियत्रियों को उनके भारत आने के कालानुकरम में सजाना है, बिलियम होकेंस कई बार आपने पढ़ा होगा, प्रिवेश सेर के प्रश्णों में देखा होगा, थॉमस, सर थॉमस रो, या टामस रो भी लिखा है इसको, निकॉलसन, डाउंटन और रॉल्फ फिच, अगर आप नीचे ऑप्सन देखोगे, तो बिलियम होकेंस से सुरूर है स्टेट्मेंट और सर तॉमस रो से सुरूर है, मतलब पहला तीसरा इसमें, पहला तीसरा, और एक स्टेट्मेंट है जो रॉल्फ फि हो जाएगा इन सबसे पहले, इसका समय भी लिखा है, यहाँ पर देखिए, रॉल्फ फिच सबसे पहले, तो दो से पूरा कट जाएगा अगर आपको पता होता देए, उसके बाद बिलियम होकेंस आएगा, जहांगीर के साशनकाल में 1609 में, फिर जहांगीर के साशनकाल में साथ थामस रो या टामस रो आएगा 1611 में, तो दो हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है, फिर उसके बाद हो जाएगा, निकोलसन डाउंटन आएगा फिर, और फिर उसके बाद हो जाएगा साथ तामस रो, ठीक है, तो रॉल्फ इस सबसे पहला हो जाएगा, और बिलियम ह उसके बाद हो जाएगा तो यह हो जाएगा इसका अंसर है रावल फिस सबसे पहले एक प्रश्ण था उत्तर प्रदेश जन संक्या नें तरण इस त्रीकन और कल्यान विध्यक संक्या तक कम करना है और बर्तमान में उत्तर प्रदेश में प्रश्ण अंदर 2.7 प्रती हजार है करेंट से रिल्टेट प्रश्ण है इसमें दोनों के दोनों स्टिट्मेंट करेक्ट है फ्रेंच ओपन टैनिस टूनामेंट 2021 में थे कि फ्रेंच ओपन ओस्ट्रेंड ओपन बिंबल डन और यूएस ओपन ये ग्रेंड स्लैम है टैनिस के एक बार हर सारी पर नजर लगाया कीजिए क्योंकि किसी वे एक्जाम में कभी पूछ लेते हैं और अधिकतर एकल में पूछ लिया कि फ्रेंच ओपन टैनिस टूनामेंट महिला एकल 2021 में थीक है बारबरा क्रेज सिकोबा निमलेखित में से किस देश की हैं जो बिजएता रही तो यह चैक गणराज की हैं यह प्रश्ण दो हपते पहले कर आया था करेंट में कि सारे प्रश्ण लगभग जो करेंट अफेर्स के हैं सारे के सारे आये हैं अगर किसी ने अच्छे से फॉलो किया होगा टेस्ट सीरीज को रेगुलरली तो उसको पता होगा क्या आया है यूपी का जो रामसर इस्थन है जितने भी घोशित किये गया है उनके उपर भी कई बढ़ने के बाद टेस्ट बनाया है तो सुर सरोबर है इसमें सुर सरोबर ये कीथम जी लागरा की सम्रसपूर पक्षिय भिरन भी यह सरसई नावर भी यह सुरिंसर नहीं सुरिंसर जम्मो कश्मीर गिया तो डी कट जाएगा इसमें 2050 के लिए नेट जीरो लक्ष के संदर मैंने मिलकित में से कौन सा गथन सही है इसका अभिप्राय है कि देश को 2050 तक उसके उतसर्जन को सूने तक नीचे लाना है और इसका अभिप्राय है कि किसी देश के उतसर्जन की छदिपूर्ती वातबन से इसमें जो है पहला वाला स्टेटमेंट है गलत और दूसरा वाला स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है ठीक है तो इसका अंसर क्या हो जाएगा अप्सन नमबर भी देखिए इसके उपर प्रेश्ण बनाया है हमने नेट जीरो या शुद्ध इसको बोलेंगे शुद्ध सूने उतसर्जन से रिलेटेट करके बनाया था शुद्ध सूने उतसर्जन जो होता है वो उतपादित ग्रीन हाउस के अस उतसर्जन और बातावर तक एक ब tien की मच्छर द्वारा बाहर मलेरिया भी होता है डेंगो भी होता है फाइल एर्ड आया फईलीरी तो निंड्रा रोग नहीं होता क्यों यह तीनों तो मंच्छर कं यह यह मखी के काणने साहटा है जो है स्लिपेंग सिक्ठेंस बोलता है इसको कानपुर सरहींत्रर já बामला हो गया कृरी चोरा हो गया इस ब्यूपी में आए है तो इनसेotes रेलेक्टेट प्रिश्न करता है यूपी ठीके है तो Feld 1924 के काणपुर सदैयान्त्र मामले में, कई वार प्रश्न बनाया होगा, काणपुर ने सदैंत्र मामले कौन इसमें सामि l navigating था तो नलीनी गुपता भी था इसमें सोकत इसमानी भी थे मुझवार आह्मत भी थे महें ए ऐंसारी नहीं थे यह explanation देखिए कई वार करायी यह explanation इस रिलिट के प्राश्न बढ़ाए यादeres लेया होगा आपको आप और इस तरह से से प्राश्न पूछ लेता है कि कांपुर सढेयंत्र मुकदमा जो था वह ऑन्दोरन की नेताओं के विरुद्थ था तो उसका सामेवाधी नेताओं के विरुद सीधे सीधे पूछता है तो कानपुर सड़ेंत्र मुकदमा सामेबादी आंदोरन के नेताओं के विरुद था और 17 अक्टूबर 1920 को रूस के तासकंद में स्थापित भारतिय कम्रिस्ट पार्टी के सरस्थ अब देखे भारत में करांतिकारी गतिवित ही चलाने और सड़ेंत्र के आरोप में 21 परविड़ू 1924 को अंग्रेज होने स्रीपद अमरत डांगे गुलाम हुसैन रामचर्ण लाल सर्मा तथा सिंगा वेलू चिट्टियार को कानपुर में ग्रफतार कर लिया और अंतिम रूप से मुकदमा जो है वो नलीनी गुपता मुझफर एहमाद ये भी था उपसन में सौकत उस्मानी और डांगे पर चलाय मिली ठीक है तो कौन नहीं था इसमें इसमें नहीं है में अंसारी नलीनी गुपता है सौकत उस्मानी है और मुझफर एहमाद और बो एक्स्प्रेंस हैं जितनी बार भी कानपुर सडेंतर से कॉस्चन बनाया होगा हर बार डाली होगी अच्छा एक प्रश्ण है कि नमर्यक अब जहां यह देखिए ताजा वर्फ से धकी भूमी विल्कुल वाइट वाइट होती है जो सुरी की रोशनी पढ़ती है तो अलगों 80-90% जो है रिफ्लेक्ट कर देता हो अगर इनको डिक्रीजिंग और में भी सजाना होता तो उसके बाद यह आ जाता रेत का रेकिस्तान ठीक है फिर आ जाता प्रेरी भूमी उसके बाद धान के खेत लेकिन ऐसा था नहीं क्लियर कट आंसर था ताजा वर्फ से धकी भूमी यानि लेंड कवर्ड विद फ्रेस स्नू एक प्रशन है पूझी निर्माण के संदर में कौन सा सही है पूझी निर्माण की प्रक्रिया बच्चतों और वित्य संस्थाओं की प्रभाविता पर निर्फर करती है और निवेश पूझी निर्माण के लिए एक अनिवार कारक है तो बिलकुल यह करेक्ट है दोनों के दुनों स्टेटमेंट सी है इसका अंसर यह थीम के साथ कॉष्चन कराया दो तीन बार एक किस दिवस की थीम है टीबी दिवस की थीम है ठीबी उन्मूलन दिवस दौप्धन है मुगल सामराज मूल रूप से एक सैनिक राज था और इसका कारण क्या है केंद्रे साशन विवस्था के विकास की प्राण सक्ती उसकी सैनिक सक्ति पर निर्वर्थी चुकि मुगल सामराज एक सैनिक एक मूल रूप से सैनिक राज था कारण क्यास की उसकी केंद्रे साशन विवस्था के विकास की प्राण सक्ति उसकी सैनिक सक्ति पर निर्वर्थी देखे इस तरह के statement में जो है द्वंद पैदा करती है UPSC, अब इसका प्रश्ण उत्तर पते नहीं चलता है कि व्याख्या करेगा या नहीं करेगा, ठीक है, तो इसका उत्तर यहां तक A मार देते हैं इसको, ठीक है, ठीक है, ठीक है, कुछ जो प्रश्ण होते हैं, केवल UPSC में UPSC, और स्टेट PCS में UPPCS, वो डाले ही इसने जाते हैं, द्वंद फैलाने के लिए, तो फिलाल A है इसका अंसर, वाकी आयोग क्या देता पता नहीं, 48 अंबर का प्रश्ण है, नमर्के दमें से कौन सा सब्द भारतिय संबिधान की प्रस्ताबना में उलेखित नहीं है, तो संप्रभुता है, पंतिर पेख्ष है, लोक तंतरात्मग है, फेडरल संगिय नहीं है, ये प्रश्ण तो अभी कुछ दिन पहले ही कराया था, ठीक है पंचायती राज से संबंदे जितनी समयतिया हैं, उनका काला नुकरम, ये पूछ ही लेता है किसी ने किसी एक्जाम में, और बियार महता इसमें सबसे पहली है, 1957 में, उसके बाद असोक महता समयति 1977 में, उसके बाद है जेवी के राव 1985 और एलम सिंग भी 1986, तो इससे ऐलिम समयतिया हैं, बलबंत राय महता समयति सबसे पहला 1957, उसके बाद असोक महता 1977, फिर जीवी के राव 1985 और एलम सिंग भी 1986, clear, ये हर एक्जाम के लिए इंपोर्टन्ट है, टिप अप दे टंग होनी चाहिए, ठीक है, रटी होनी चाहिए, टू दा पॉइंट, एक प्रेशन है, नोबी और कांटो मैदान अमरिकी तमें से किस देश में इसतेता हैं, तो जापान में है ये, पॉवर्टी एंड अन्विर्टिस रूल इन इंडिया दादा भाई नौरोजी की पुस्तक है, बहुत पूछते हैं इसको एक्जाम में, और कब प्रकाशित होई है, 1901 में, सोकोत्रा द्वीब के संदर्ब में दो स्टेट्मेंट है, विचार करना है, देखें सोकोत्रा पहला स्टेट्मेंट है, ओमान का द्वीब है, जो अरब सागर में स्थत है, और इसे दुहाराट में यूनेस को द्वारा विश्व प्राकरतिक विरासत इस्थल के रूप में नामित किया गया था, शोकुत्रा जो है वो ओमान का नहीं है, और कि यमन का है द्वीब, गलत है पहला वाला स्टेट्मेंट, दूसरा वाला सही न, तो इसका अंसर क्या हो जाएगा, ओप्सन नंबर बी, तो ये देखे हैं सुकुत्रा यमन में है यमन ना की उमान तो गलत पहला इस्टेट्मेंट दूसरा बाला करेक्ट अगला प्रश्ण है, सरस आजीवी का मेला करेंट का प्रश्णा आया ये, गुआ रिक किसमे कहा य॥ित हुआ, ये प्रश्ण कराया था कुछ दिन पहले, ओड़िवाले। जाए नमलेखित सहरों में से किस एक में देश का पर्थाम भारतिय कौसल संस्था इस्थापध किया गया यह प्रशन भी कराया है ठीक है उत्तर प्रदेश का कानपुर सहर आई कई प्रशन तो ऐसे डाले गए हैं कि उनका उत्तर ही उत्तर प्रदेश था या उससे जुड़े नगर थे या जिले थे एक राजी का नितिने शक्तत्व प्रशन या मूल अधिकार से रिलेटेड हर एक्जाम में पूछा जाता है तो न्याय पालिका का कारेपालिका से पर्थ जो थी आ यह वाला भी करक्टर फीर करेक्ड़ी का समबढ़न अपने को सहकारी सर्साइट'm का संबढ़रों टेज कि इनॡ़ फिर क्या है उद्योगों के प्रबंधन में कामगारों ए या मजदूरों की जो है भागेदारी है और जितने वी क्लोज़वा पूछे आते हैं कि 43 का एह हो गया 49 का एह हो गया यह सब तो इनको जरा कंठस्त कर लिजेगा तो यह यह करेक्ट है यह करेक्ट है यह भी करेक्ट है अनुछे चालिस में तो रड़ा रड़ाया होगा पंचाइतों के गठन और उन्हें स्वायत साशन की इकाईयों के रूप में ठीक है करकरने यह कि बनाना यह व्ठ्रवन के में काम्गारो की या स्रमिको की भागयदारी 43 नम्बर dei सेंसेक्स पॉम्बे स्टॉक एक्षेंज बीएसी का प्रश्लित सूचकांगे बीएसी में सूची बद्ध कितनी ब्लू चिप कंपरियों से इसका मापन होता है तो इसका उत्तर है तीस जून 2021 में जी सेवन सिखर संबेलन से रिलेटेट कई वार प्रश्ण बढ़ाया है ठीक है कौन सा वाला सही है बताना इसमें यूनाइटिट किंग्डम इस सिखर संबेलन का अध्यक्स था जी सेवन का और ब्राजील को अतिथी देव के रूप में सिखर संबेलन में अज़ित मिधws इसको है जाख है कि टाना में अक प्रश्ण था कि lpg का मुख्य अवियाब कौन सा होता है टेक्व ना सिखरे मुख्य अवियाब होता है वह होता है प्रोपेन ब्यूटेन और अथेन तो ने तो इसमलें थोड़ा यासा प्रोपेन हटा दिया ताकि आप मिथेन लगा दो एकन सभी उत्तर क्या है इसका ब्यूटेन ठीक है लिक्विड फॉर्म में रहती है लिक्विड पेट्रोलियम गैस बोलते हैं इसको ठीक है प्रोपेन ब्यूटेन और इथेन रहता है तो यहां सबसे अच्छा उत्तर ब्यूटेन नम रिकविड मैंसे किसको नागरिकण़ाण चक्र में तौरित अवस्था कहा जाता है तौरित अवस्था होती है कौनसी दुत्य-अवस्था तीक है ऑप्सा नमबर बी नमबर के तमेंसे किस कुल के पौधे से जो है टापा कपड़ा बनाया जाता है टापा क्लोथ किस से बनाया जाता है टापा क्लोथ बनाया जाता है मलवरी से और जो मलवरी है वो ग्रेमीनेसी कुल का तो है नहीं मालवेसी का भी नहीं है वो है मुरेसी का ठीक है कुल का है मलवरी दी कूल का जाता है पक्ति कि नंबर शिआते हैं ऑतरप्राधिय के कार्यों का विस्तार की डायए रू जाता है जैसे यूू पी-स् सी के कार्यों का विस्तार करती एंप सब्धार्जिंख परजमें करएगी राजी की विधानopesचान अ यू द्वारा गलता है राश्ट पती द्वारा कलता है कार्मीक केंद्रे कार्म judgments शिकायत पैंशन मंत्रा में बालत है अधी कि अधक्राइब ंटेर्ट कि अम्हुंसा है करणे से वर डाईंट से टोक्यो ऑलंपिक सी टोक्यो उलंपिक का एक प्राश्ण आ नहीं था लोगर PCS में आया था पैरा से इसमें टोक्यो ओलम्पिक से पूछ लिया तो टोक्यो ओलम्पिक में कुल मिलाकर साथ पदक जीते भारत ने उसमें से सिल्व क्या हो जाएगा ऑप्सन नंबर भी बजरंग पुनिया अगर आपको याद हो तो 65 किलोग्राम भार बर्ग में रेसलर है ये ठीक है और इन्होंने जो है कजाकिस्तान के पहलवान अलग से इसके उपर प्रश्ण बनाया था हमने कजाकिस्तान के पहलवान दौलद नियाज बे क्वेशन नंबर 14 पर आजएए 64 पर आजएए 2021 में ऑसकर आवार्ड फॉर्ड बेस्ट मोसन पिक्चर का पुरुसकार जीतने वाली नॉमेड लैंड का जो निर्देशन है मतलब डाइरेक्टर है वो कौन है ये एक नंबर की घटिया मूवी थी कैसे इसको ऑसकर में जो है व उन्होंने पुरुसकार जीता ठीक है तो स्लो जहाओ इसकी जो है वो डाइरेक्टर है और कुछ नहीं है मूवी में जैसे ग्रेविटी को मिला था अब ग्रेविटी देखोगे तो लगेगा कि हां मूवी है कुछ इसमें तो नीद ही आ जाएगी नंबर 65 है भारत की एसिया की सबसे बड़ी खारे पानी की लैगून शील है तो लैगून करके रिलेट करके पूछा तो यहां उत्तर चिलका है फेपड़ों में गैसी विने में का इस्थल है अब यह प्रशन यूपी PCS में क्या करा इसका पता नहीं कभी MSC करते थे ठीक है तब था यह प्रश अब यूपी PCS में क्यों रख दिया है प्रशन कोई प्रशन ऐसे हैं जो अटपटे जिनके कोई सरपैर नहीं है और वो पूछ ले आते हैं स्टेट PCS में अधिक है यह PMT वालों का प्रशन है यहां क्या कर रहा पता नहीं Statue of Unity जो है वो गुजरात में है और Statue of Peace कहां पर है वो राजस्थान में है कहां पर है राजस्थान में और किसकी प्रतिमा है यह जैनाचार विजय बल्हव सुरिश्वर जी महराज की 151 इंच उंची प्रतिमा है राजस्थान में इस कानावरण किया है किनों ने भारत के प सब्सक्राइब बनाया था इस पर ठीक है अलग से अगर आपको याद हो तो नम्हें से कौन सा जो है सून ने आवेशित कण है एलेक्ट्रॉन पर तो ए निगेटिव होता है निगेटिव चार्ज रहता है वाकि रणावेश्थ सून ने आवेशित कोई भी चार्ज नहीं र अब्रकेत में से कौन सा एक योगम साही सो मेलेत नहीं है महवीर स्वामी ने पावापुरी में जो है निर्वान प्राप्त किया था रिशब नात में अश्टा पद में निर्वान प्राप्त किया था और नेमी नात ने उर्ज जयंत में निर्वान प्राप्त किया था लेकि पारगिरी चंपापूर भागलपूर बिहार में तो बी वाला अप्सन गलत है पाकी लोक लेखा समीती जो है क्या कार करती है वो नियंतरक एवं महालेखा परक्षक के पृतिवेदरों की जाच करती है UPSC की फेवरेट है ठीक है तो जहार तेरे में प्रशन बना इससे उसके बना 22 इसमें टोटल मेंबर होते हैं लोक लेखा समीती में 15 प्लस साथ 15 लोक सबागे होते हैं साथ होते राजय सबागे नाइट्रोजन एक आवश्यक अभी अब नहीं है किसका नहीं है पताईए क्लोरोफिल का डीने का आरेने का करवाहेडिट का देखे डीने में भी जो ह है नाइट्रोजनी बेस पाया जाता है तो इसमें तो है और आरेने में आरेने में भी जो है नाइट्रोजन रहता है तो आरेने भी हो जाएगा क्लोरोफिल क्लोरोफिल में भी जो है नाइट्रोजन है नाइट्रोजन एक मेजर कॉंपोनेंट है क्लोरोफिल का लेकिन यह रिपेटर प्रेशन है MPPCS में पूछा जा चुका पहले इंडोनेशिया के दुई समों का पस्चिम से पूर्व दिशा की और जो है वो सही करम लगाना है तो कई जो है कन्फियूज हो जाते हैं कई जाबा को पहले डाल देते हैं जबकि जाबा से पहले सुमात्रा है पहले सुमात्रा है उसके बाद जाबा है उसके बाद बाली है और बाली के बाद लोंबोक है यहां बाली की जगब बोर्नियों भी दे सकता था ठीक है तो जाबा सुमात्रा बाली और लोंबोक यह देखिए वे शुरी जावा नहीं सोमात्रा उसके बाद जावा ऊसके बाद आ जाएग कांच कानदा प्रकार प्रावंगनी किड्णों को काटता है यहीं जो आपके यह आजकल गोगल आते हैंना मेंगे Mेंगे Sun glasses इसमें तो सब्सक्राट को काट कर यादि नमक डाला जाए तो इन inmidd viscos के कारण पानि निकलता है तो ऑस्मोंट सिस्के कारण निकलता पराश्ण पराश्ण के करण कि सुगह म्मورत अभरत अभ्याद तो कब से नूज में है ऐ है फिक है कब होई थी सुग्म्म भ्हारत अभ्यान की सुरुवारत 3 दिसंबर 2015 को कि 2015 का है और एक्जाम में अभी तक पीछानी छोड़ा इंपोर्टन्ट है प्रधान मंत्री ने अंतराज्ट ये दिवस के अवसर पर जो है इसका शुभारंब किया था दुभार पंद्रे का है दिव्यांग व्यक्थि उसे संबने डिये अप्रध एस तो इंपोर्टन्ट है कभी पूछ लेते हैं यो प्यसर की फ Só कि चलाने से बनती है ध्याक्तों किशार का जलता है he ताप विद्दूद सेंट्रों में तो सी हो जागा इसका अंसर फिलाई एस प्रदूश्ण होता है ताप विद्दूद सेंट्र से राजा रंजीत सिंग ने किस इस्थान पर अदालत ए आला की स्थापना की थी कहां की थी इन्होंने मुल्तान फिरोजबूर अमरत सर या लाहौर में की थी काला नुक्रम सजाना है विचार करना है कि इनका गठन कैसे हुआ ठीक है कप कप हुआ मतलब देखिए हरयाणा जारखंड गोवा हो गया तेलंगा न हो गया हरयाणा बजम तो 1966 गोवा उनीस चानसी का है जारखंड संदो ह्यार का है कि यह तो चलो आसान सा अगे इसे बहूंगीा बहीब अटका देता है कि कि दोहारी दोहारे बल्ले अटका लेता है मतलब 4 खंड को अटका देगा और 8 को पी इसको विसको 23 सगढिवार अब सब के सब d önceं की इने तीनौ उत्ताय खंड जा खंड शन तिर कर सबका मंतREEk है carry अब कर लो इनको अलग अलग ठीक है एक नावंबर सन 2000 का है 36 गड़ नो नावंबर सन 2000 का है उत्तरा खंड UKPSC के लिए रखिए और 15 नावंबर सन 2000 का है जहार खंड तो यहां उत्तरा असानी से मिल जाता सबसे पहले हरियाना हो जाता 1966 ठीक है मतलब चोथा बाला उसके बार ज सुसारा सी और फिर हो जाता जहार खंड सन 2000 और फिर हरियान तेलंगाना 2014 भी इंडिया क्लाइमेट चेंज नॉलेज पॉर्टल का सुबारम 2020 के नमलिकित में से किस महीने में किया गया तो लगभग एक साल की करेंट जो है पूरी पूजी गई है पुर जोर तो यह नावंब असान सा प्रश्ण है इसका उत्तर है हापुड सबसे बड़ा लखिम पुर्खीरी बायू मंदल में जो प्रकास होता प्रकास उसका प्रशार कैसे होता तो डस्ट पार्टिकल करते हैं ठीक है धूल के कण करते हैं और काला सागर से कौन सा देश सीमानी बनाता ये लाल साग वबनाता थी। राम नाम बोलोगे तो रसीयन ट्रक से जाओ गया राम नाम नाम का मतलब रूमानिया को बोलोगे ब बुलगारिया स्विंक मतलब रूस मतलब Eisen 25 मतलब तकी ठीक है जाओगए जॉर्जिया तो सीरिया नहीं है on पर रेडियो धर्मिता के संदर में निम्लिकित कत्नों पर विचार करेंगे बच्वनें पढ़ी होगी आपने फिजिक्स में रेडियो धर्मिता एक नावी की एक गुण है बिल्कुल है नावी के विखंडन के सिद्धान पर हाइड्रोजन बंब बनाया जाता है चोटी क्लास में कुछ दिन पहला है यह टेस्ट में कराया था प्रश्ण यह है उत्तर प्रदेश में कौन से संविधान संसोधन के द्वारा आपकी जो मतद देने की आयू है वह 21 वर्स से घटा कर अठारे वर्स कर दी गई एक सटवा संविधान संसोधन अधरियम 86 वा सवाल है नमर्के में से कौन सा एक साही सुमलेत नहीं है अंतराश्टिय सश्य वानी की अनुसंधान केंद्र के सामने नेरो भी लिखा है भारतिय बन प्रवंधन संस्थान भोपाल लिखा है केंद्रे सश्य वानी की अनुसंध संस्थान संस्थान लिखाए नई दिल्ली यहां एक बड़ा कन्फ्यूजन करते हैं भारतिय बन प्रवंधन संस्थान मतलब फोरेस्ट मैनेजमेंट इंस्टिट्ट जो है इंडियन इंस्टिट्ट और फोरेस्ट मैनेजमेंट एक है फोरेस्ट रिसर्च यहां केंद्रे सब्सेवाने की अनुसंदान संस्थान बांधा में नहीं है यह जहांसी उत्तर प्रदेश में ठीक है तो सी गलते हैं एक कुछ कथा ने किसी बुक से उठा के दे दिया कि आप मुझे एक भी सुतंतर देश दिखा सकते हैं जहां प्रथक माधादिगार हूं अंग्रेज जा चुके हैं परन्तु वे सरारात छोड़ गए अपनी किसका कथा न यह यह है सरदार बल्लब भाई पटेल जी का सी हैस का अंजर नम्रिकत मेंसे कौन सा आयोग या समीति की सिफारिस पर भारत में अंतर राजय परिश्यत की स्थापना की गई थी तो इसका उत्तर पता होगा आपको राजमना रायोग नम्रिकत मेंसे की संगठन के द्वारा वर्ड पॉपलेशन डिपोर्ट दुहार 21 जारी किया जाता है जिसने भी UNDP लगाया है गलत है वो संयुक्त राष्ट जनसंख्या कोस भी लगभग एक महीने पहले टेस्ट में कराया था सूची एक को सूची दो के साथ सुमलित कीजिए ये कुछ जीप मंडल है और ये है अवस्थिती कहां पर एक सही एलिमिनेंट हो जाता सायद सिंपली पाल उडिशा में है नहीं होता थो सबको पता ही है पंजमणी मध्यप्रदेश में हो गया नंदा देवी उत्राखन में ह गया दो क्रेक हो गया मेघाले में हुंडरू जल्परपात स्वान रेखा नदी पर है दुमाधार नर्मदा नदी पर है ठीक है दो तो कट गये हैं और सुने सुनाई लग रहे हैं दो थोड़े अंसुने से हैं चचाई प्रपात चचाई वाटरफॉल जो है वो बीहड ठीक है बीहड नदी पर ये भी सही है गलत है ये बुढ़ा घाग प्रपात बुढ़ा घाग प्रपात या लोध प्रपात ठीक है ये भी नोन ही है अनोन नहीं है यह कहां पर है जारखंड में है कांची नदी पर नहीं है यह बुरहा नदी पर ठीक है बुरहा और यह एक कौन सा बिटामिन ए आवश्यक होता है तो अगर बैग्यानिक नाम पता होगा तो करेक्ट कर ले जाओगा बिटामिन एक क्या होता है रेटीनॉल होता है तो डी है इसका अंसर ठीक है सुची एक को सुची दो के साथ समयलित किजिए आम आदमी विमा योजना दोहार साथ की है अगर आपको एक भी पता होता तो एक से एलिमिनेट हो जाता एक कातीन के बलेक में है ठीक है और प्रधान मंत्री आत्म दिर्भर स्वास्त भारती योजना या भी करेंट की अहाली सुरक्षा भीमा योजना है दोहार सोला की यह बीमा का कालन उक्रम पूछ लेता है एक आद बार एक आदा प्राशन मतलब विश्वी यूबा कौशल दिवस की थीम कुछ दिन पहले कराई थी क्या है री इमेजिंग यूथ स्किल पोस्ट पेंडेमिक री इमेजिंग और पिख़ी कैसे अस प्रश्टा और जाती गप्रहते बाव धुबूस बिल्कुल था महत्मा ग्हांदी ने इस सत्याग्रय में भाग लिए बिल्कुल लिए ठीक है सी है इसका आइसके ओपर भी कई बार प्रश्ट कर रहा नहीं है…. राणा हमीर के सामने मेवाड राजे लिखा है और मलिक राजा फारुकी के सामने खान देश और मलिक सरवर ख्वाजा जहां के सामने मालवा और राणा चुंडा के सामने लिखा मारवाड राणा चुंडा भी मेवाड से हैं संबन्द तो करेक्ट है करेक्ट है करेक्ट है दू किस अधारबर किया जाता है तो वोल सेल प्राइज इंडेक्स थोक मूरी सूचकां के अधारबर तो हैर गयरे की जिनगण के अनुसार किस राजी का जिनगणत तो सबसे कम है यह तो प्रश्ण डाले ही जाते हैं कि आपके नंबर बढ़ाए जाएं किसका कम है अरणाशनल प्रदेश का सबसे कम है सबसे अधिक पूछ ले आता तो बिहार का प्रश्ण मंगाल का बिहार का एक है current काおお lascian यह क्टक लाकष्ण बहारत कट्लास एक्षप्रेश्थ 22 भारत कट्लास एक्सप्रेशद 21 bragे भारत्य कि-स ने किस जहांच ने भाग लिया तो इसमें भाग लिया है INS तलबार ने मगर नहीं भाग लिया किसी ने किसी में लेकिन कटलास एक्सप्रेस में नहीं लिया खनेज अनवेशन अभिकरण है मुख्याले हैं खनेज अनवेशन अभिकरण में जो है तेल वेप्राकृतिक गैस आयोक मतलब ओइल नैच्रल गैस कमिशन यह हो गया है नई दिल्ली में एक से अलिमिनेट हो रहा है क्या नहीं हो रहा है तो खनेज अनवेशन निगम खनेज अनवेशन निगम खनेज अनवेशन निगम हो गया अपना नागपूर में ठीक है तो सी हो जागा इसका अंसर खानिज एनुरेशन निगान नाकपुरमा हो गया और राश्टिय खानिज विकास निगम का हो गया है है थराबाद और राश्टिय एलमूनियम कंपनी लिमिटेड हो गया भुबनेश्वर में राज लोग से वायोग के सरस्यों को कौन हटाता है पहले देखते हैं कि राज लोग से वायोग के सरस्यों को निखत कौन करता है राज लोग से वायोग का सरस्यों को निखत करते हैं राज के राजपाल लेकिन इसकी प्रोसेस थोड़ी अलग है उल्टी है जैसे वो पैंसन व होता है ठीक है मतलब होता है उसके उसमें हट जाने चाहिए राजपल दोरा लेकिन यह अधते हैं सुप्रीम कोट में इनके जांच होती है और राष्टपती के परशाथ हटाए जाते हैं यह ठीक है तो सी है इसका अंसर एक सुसात्वा प्रश्ण है संगिया बजर्ट दोयार 21 वाइस के अनुसार वित्यमंत्री ने क्रसी धांचा एवंबिकास सैस के नाम से एक नया कर प्रस्तावित किया है यह कर कितने उत्पादों पर लगाया जाएगा बताइए 29 पर लगाया जाएगा ठीक है 29 पर है निम्रेके तमेंसे कौन सा ग्रामीर समुदाय का तत्व नहीं है इनमें हमकी भावना छेत्र सांस करते के विभेता आत्म निर्भरता मतलब टेरिट्री और वी फिलिंग कल्चिरल डाइवर्सिटी सेल्फ है सफिसियंसी देखे दुन दात्म क्वेश्चन है उनकी टेरिट्री भी होती है एक हमकी भावना भी होती है उनमें कल्चिर डाइवर्सिटी तो होती है सेल्फ सफिसियंसी ठीक है डी हैस कांसर आयोग क्या देता पता नहीं एक आन अभिनिकरत उर्जा का स्रूत है मतलब रेनेवल क्या होती है ठीक है सौर उड़जा पवन उड़जा बायो गैस थर्मल यह सब जो हैं रिनेवल हैं लेकिन कोल पेट्रोल डीजल केरोसीन ओयल नैच्छल गैस यह सब जो हैं यह आनभिनिकरत जिनका नभीकर्ण नहीं किया जा सकता तो इसका अंसर बी ही होगा पे पुस्तक सेख निजामुदीन औलिया की बादशीत का विवरान देती है इसका संक्लन किया था किसने हसन निजामी ने नहीं जियाउदीन बर्नी नहीं अमीर खुस्रों नहीं अमीर हसन सिज जी ने नमर के तुमें से कौन भारत के पर्थम वित आयोक का अध्यक्स था तो हर बहुत चीज पहली इंपोर्टेंट है पूछ लिए आती है किसी भी शेत्र में हो स्री कैसी नहीं होगी पढ़ा होगा आपने बैदद्द विवभब कैसी रासी है पूछा गया था अब इस प्रेश् नोबल परुसकार बिजेता अमरत शेयन द्वारा लेखेत प्रकाशत लेखेत नमरीके तो मैसे कौन से पुस्तक जुलाई दोहार 21 में प्रकाशत होई इंडिकेट करके पूछ रहा जुलाई दोहार 21 में अब इसमें एक से ज़ादा पुस्तक अम्रत शेयन की है ठीक है दा इंडियन भी अमरत शेयन की है लेकिन यह दोहार 5 की प्रकाशित पुस्तक है बहुत पुरानी है यह 15-16 साल होगे इसको अब है अब है दोहार 21 में जो प्रकाशित होई है वो है होम इंदा वर्ड तो सी है इसका अंजर होम इंदा वर्ड कि नमले के तुमेंसे कोई एक नदी जो है भारतिय गंगा नदी वेसिन का हिस्सा नहीं है पुन-पुन नदी है जलांगी नदी है अजय नदी है जोंक नदी नहीं है यह महानदी वेसिन का हिस्सा है रिंगेल में स्केल होता है उसका प्रियोग निम्लिक तो मैसे किसके मापन के लिए होता है रिंगेल में स्केल ध्वनी कोहरा प्रदूशित जल यह धुआ ठीक है तो बायू पॉलिशन बड़ा बढ़ गया आजकल स्मोग बड़े चर्चा में रहते हैं तो धुआ को नापता ह करंट का प्रश्ट ने परधानमंत्री बानि योजना का संबंद है सर्व HASने के स्तलों पर भाई-फाई की उपलव दस्था से एक सो सत्रवा प्राश्ट है नम्रीक तो मैंसे किसको संयूक तराज अमेरिका में प्रथम महिला ट्रैश्री सेकेटरी के रूप में निक्त किया था वी 14-15 दिन पहले हैं सवाल कराया था इसका उद्धर है जेनेड येलन ओप्सन नमबर भी नम्रीक तो मैंसे कौन सा एक साइस हो मिलेत नहीं है सिरके में उपस्तित होता है एसेटिक एसेड यूपी पीसीस का फेबरेट है आरो यारो में भी बड़ा पूछते हैं इसको हड्डियों में उपस्तित योगिक है कैल्सियम सलफेट स्वारी कैल्सियम फॉस्फेट करेक्ट यह भी आमासे रस्में उपस्तित है हाइट्रक्लोरिक एसेड यह भी सही है दूद का खट्टा अपन नाइट्रिक अमल से थोड़ी होता है लेक्टिक अमल होना चाहिए एक सोनने से एसियाटिक सोसाइटी और बंगाल का संस्थापक 1784 अगर याद आया हूँ आपको तो ठीक है सर बिलियम जोन्स नीचे देगे कतनों पर विचार करना वित आयों के अध्यक्स और सरस्योगियों के दाओं का निर्धारन भारत का राष्टपती करता है सब कुछ राष्टपती करेंगे तो संसत क्या करेगी गलत अपर इद्वर रखी जाती है यह सही है दूसरा वाला हो गया गलत और दूसरा वाला हो गया सई डी उत्तर प्रदेश स्वामी विवेकानद एथिहासिक प्रेटन यात्रा दुषार 21 को उत्तर प्रदेश सरकार ने धार्मिक यात्रा के लिए निम्ड में से किस व्यक्तियों के लिए आरंब की है जिन्होंने नहीं पड़ा होगा जो तुक्का मार का इंस प्रेशन का उत्तर स श्चैन और है लेवर के लिए लिए ने यह हर वो चीज पहली वाला प्रशना गया भारत के पृठा मुख्य निर्वाचन अयोक्ति सुकुमार सेन थे और भारत की पहली महिला मुख्य निर्वाचन अयोक्त रमा देवि थी अब कौछ इस्टुटेंट इसमें सोच रहे है क तो वह चीफ जस्टिस है जो ठीक है मुख्य निर्वाचना एक तो बन ही है रमादेवी पहले सो कुमार सैन और पहली महिला रमादेवी यह करेक्ट है दोनों के दोना स्टेट्मेंट सी एस कांसर नम्रिकत मैंसे किस बार्स में भारत सरकारद्वारा परियावन संद्रक्षन अधिया पारित किया गया तो यह बड़ा इंपोर्टेंट है बहुत पूछते हैं इनको कई बार करया है कि बन संद्रक्षन अधिनियम बन जीब संद्रक्षन अधियम परियावन संद्रक्षन अध और उसके द्वारा परिचालित अनुसंधान इस्टेशन है परिचालित देखे जो दक्षण गंगोत्री है न वो तो बर्फ से ढख गया ठीक है दक्षण गंगोत्री जो है बर्फ में दब गया है उसे केवल सप्लाई बेस कीते रही अब काम में लिया जाता है भरत के द्वा तो दक्षण गंगोत्री को तो eliminate कर दीजिए इसमें जहां जहां होगा बोरी होगा अब आर यह तो है नहीं तो भारती और मैत्री है ठीक है भारती और मैत्री option number C हो जाएगा इसका भारती जो है वो तीसरा है तीसरा जो है अनुसंधान इस्टेशन है अंटार्क्टिका में तो दक्षण गंगोत्री तो दब्यावर्प में वाकी इको मार्ग पूछ लेता है कभी एग मार्ग पूछ लेता है तो इको परियाब रण के लिए ठीक है इको वही इनवार्मेंट की एकोलोजी वाला इको उस रिलेट कर करक्ट कर सकते हैं इसको नमलिकट मैंसे कौन सा आर्थिक विकास का पुरमुकारक नहीं है तो आर्थिक विकास पूजी का संचय तक्नीकिस दार्स विसेश्य करयत करिया और गतीविधियों का सरमी गोजन और तक्नीक विध और नौकरशा जन्संख्यामिय परिवरतन से जो है इसका पुरमुकारक बी हो जाएगा नम्लिकत में से किस व्यक्ति ने मूल अधिकार को हमारे लोगों के लिए एक प्रतिग्या तथा सब विसु के साथ किया गया समझोता कहा किस ने कहा दिया डॉक्टर अमबेटकर ने नहरू ने राजंदर प्रसाद या एस राधा क्रिश्णन डी है इसका अंसर वैश्विक सांती सूचकांग दोयार 21 के अनुसार नम्लिकत में से विसुका सबसे सांती पूर्ण देश कौन सा है थीकर अफरीका ऐस्टेलिया दक्षन अमेरिका योरप के ही रहते हैं वह सारे देश ठीक है सबसे जो दुखत देश है वो तो सबको पता होगा कौन सा है अफगानिस्तान ठीक है और सबसे सुखी पता होगा उधर के रहते हैं सभी है फिल्लेंड हो गया स्वीडन हो गया डैनमार्क हो गया तो यूरप कही है तो भी है इस कांसर पूछने के तरीके बतल जाते हैं एक्जामनर के बस देश की जिए कांटिनेंट पूछ लि तो इसका आंसर बी है ठीक है लेकिन इस पे हलका सश्थार भी है क्योंकि आयोग इसका अंसर क्या देता है उपता नहीं झाय बाकि देखिए भारत में आपधा प्रबंधन के राश्ट्य आप्धा प्रबंधन डिविजन ग्रह मंतराले में एक नोड़ डिवीजन है और रा पुछना है ठीक है अगर कोई व्यक्ति किसी पद्वे अपॉइंट है कोई मिस यूनिवर्स बनी कोई मिस वर्ड बनी या मिस इंडिया बनी तो किस राज से किस राज से रिलेटेड है इतना भी हलका फुलका पता होना चाहिए तो नाइजीरिया की है यह नागोजी ओकॉंजो इवेला अलग से प्रशन इन पर बनाया है दो बार अगर टेस्ट स्रीज किसी ने फॉलो की होगी तो पता होगा उसको यह भारत के छेत्र हैं सबसे उची चोटी तो गुरु सिखर रजिस्थान एक से एलिमेनेट हो जाएगा बी का थ्री के वलेक में यह डी हो जाएगा बगी दोड़ा वेतर टमिलनाडू में नगलेंड की हो गई सारा मती मद्द पृदेश्कियों की धूब गड़ी दो स्टेट्मेंट है मानब सरीर अपने लि तो केबल दूसरा सही है पहला कराता है नमने मैंसे कि संगठें द्वारा कोबिट नाइंटीन के पश्चात दोवर में वैस्वी करतवरस्ता के उत्थान हे तू दा ग्रेट रिशेट प्रयास का प्रारंब किया गया था दा ग्रेट रिशेट अभी कराया था कुछ दिन पह पार इसका उत्तर है बाल गंगा धरतिलक नम्याकित मैंसे कौन सा वद्यक राजसभा में पहली बार परस्ता बत नहीं किया जा सकता ठीक है मतलब राजस्वा में नहीं लाया जा सकता जैसे कोई बिध्यक है ने जैसे साधन बिध्यक है उसे लोकस्वा में लियाओ, राजस्वा में लियाओ, कहीं लियाओ, संबिधान संसोदन बिध्यक लोकस्वा में लियाओ, राजस्वा में लियाओ, कहीं लियाओ, सौरे दिनों तक उसने दे दिया तो ठीक ठीक है उसके अगेंश दिया तब भी ठीक क्योंकि इसमें तो लोक सभा की चले की सब कि नम्रेखत पर विचार कीजिए सही कालानुक्रम कि यह तो कई बार कराया है गोलकनाद बाद निशो सडशट में केशवानन भारती बाद उन्नेशोत्यहत्तर में चौविसवा संबिधान संसोदन अधियम और बैयालिसवा संबिधान संसोदन अधियम यह बयालिसवा तो आपको कई बार पता होगा चीक चीक कर बताया होगा 1976 1976 मिनी कॉंस्टिउशन भी बोलते हैं इसको केशवानन भारती भी रट गया होगा 1973 गोलकनाद भाद भी रट गया होगा लिए देखी जैसे आपको 23 याद आया हो या 22 याव वीश्य假़ आख तो इकली चोड़ाची कर वाफको पता नहीं है कि 1971 में हुआ है या फिर म सहींचे पहले हें Pak deflak एक से अफ़ 234 भी या और तेन एक दो चार भी entire और तीन एक डो चार भी ये ओ तो इससे नियरेशल देखेंगे हम21वा संबीधान इतनी बार बताया है 21वा संबीधान संसोधना देने हम 1971 क्या भारते संबीधान में सिंधी वासा जोड़ी गई ठीक है तीन तो बता जोड़ी गई ठीक है 22 बर्तमान में आठ मेरे सूची में 22 वासा हैं तो अगर आपको 21 मापता होता कि 21 1971 में हुआ है मिलेको पता है सिंधी वासा जोड़ी गई है तो 24 माद तो भीया 1971 का होगा या उसके फिर आएगा 1976 ठीक है तो कई चीजे जो दूसरे कोशन इन में मदद कर जाते हैं तो कंठस रखिए वागी नोबल पुरुसकार किसको मिला वर्ड फूड प्रोग्राम को मिला सांती में यह तो सब कुरट गया होगा नमले कि समचार पत्रों में से किसने परतिष्ठेत पुलिजजर प्राइज हमाले की नधियों का प्रमुगुण है तीसता नदी पहले तीसता नदी काहसे निकलत जंम्मू कस्मीर के जेमुगलेशर से निकलती है जंम्मू कस्मी इसरी निचाए haram पष्चे मंगाल में फिर जो है बंगलादेस में पष्चे मंगाल पंगलादेस की सिमा पर भेहती है ठी Cath ez तो ब्रह्म पुत्र की साइक नदी है और गंगा की साइक नदी ने कहां थी पहला गरता है पहला वहला बटवारे क्या जो है सिफारिज करना ठीक है तो ए ही होना चाहिए इसका सही उत्तर वाकि अगर पलड़ा बदला तो राश्ट पती को वित्य मामलों में परामर्स भी जो है देना उसका प्राथमिक कर्तव ही है ठीक है अब ए है या इसका सी है ये तो जो है यूपी पीसेस डिसाइड करेगी लेकिन ए ही है इसका उत्तर कोश्चन नमबर 142 पर आजएए वित्यस इंडिया के नम्रे के तमेसे किसा अधिनियम ने सामोहिक कार संचरन के स्थान पर विभाग या विभाग या पद्यती द्वारा वाइसराय की कारेकारी परिशद पर उसके प्राधिकार को और अधिक बल परदान किया इसका उत्तर है भारत परिशद अधिनियम 1861 इंडियन कांसिल एक्ट 1861 सीद प्रकोष्ट में फल भंडारन दीर्ग भंडारन जीवन देता है यह प्रश्चन 14-13-12 इनमें खुब पूछा गया है यूपी-पी-सी-स ने इसका उत्तर है सोशंदर का हराश करके ठीक है रेट ओफ रेस्पिरेशन जो है डिक्रीज हो जाता है उससे जो है मान लीजिए फ्रेज में आपका फल रखा तो लंबे समय तक जो है वो चल पाता है 144 प्राश्चन नीचे दो कथन दिये गए है क्या है सरकार को अवरोध मुद्रास फिती से निपटने के लिए कठेन समय का सामना करना चाहिए कारण क्या है क्योंकि यह इस्तिती अर्थ विवस्था में आपूर्ती अर्चन तथा असक्षम बित्रन जैसे आभावों के करण ह सब्सक्राइब करता है यह है सकांजर है कि हमाई तरफ से एक है कि 155 पर आजए सुची एक को सुची दो से सुमिलित कीजिए और क्या है यह रागमाला गरंत रचेता रसकौमुदी के रचेता राग विबोध के रचेता और चतुर दंडी प्रकाशिका के रचेता तो रागमाला के रचेता है पुंडरीक बिठल ठीक है रसकौमुदी के हैं देखे रागमाला के हैं स्रीकंट ठीक है और रसकौमुदी के हैं पुंडरीक बिठल और राग विबोध के हैं सोमनात और चतुर दंडी प्रकाशिका के हैं बैंकट रमन तो इसका अंसर के हो जाएगा आप्सन नंबर बी हो जाएगा 146 पर आजए सुची एक को सुची दो के साथ सुमेलित करना है माउंट रेनर जो है वो यूएसे में है परवत जो अलमकी है जो अलमकी परवत और माउंट एटना तो बड़ा पूछा जाता है एक्जाम में माउंट एटना ठीक है सिसली इटली में है ये तो बी का बन हो गया लेकिन बी के बन से अलमनेट हो का नहीं है पूरा क्योंकि बन-बन दो में दे रखा है तो दो पता होने चाहिए कम से कम तो माउंट रेनर हो गया USA में माउंट टेटना हो गया इटली में और माउंट पेरिकुटिन हो गया मेक्सिको और माउंट एपो हो गया फिलिपेंस में तो इससे होगा इसका अंसर भी सब्सक्राइब जरूर रखीगा सिवल सर्विस इस्टेडी चैनल को और देखिए पांच तारिक जहां तक है डेट दे रखी है समिक्षा अधिकारी की उसकी प्रेक्टिस करते रही है जिनका वी यूपी पीसेस में सेलेक्शन हो रहा हो या नहीं हो रहा हो ठीक है दोहर बाइस के लिए प्रिपेर कीजिए और जिनका ठीक ठाक जो है बन गया है प्रिलिम्स में वो अच्छे से जो है राइटिंग प्रेक्टिस की तैयारी जो है सुरू कर दीज़े कुछ ही दिरों में क्योंकि सब मुख्य परिक्षा में जो है गोले वाला चेक कर लिया य पातर प्रदेश के वजर टिकेश वाइस में कि स्योजना की अंतरगह तो प्रधान मंत्री को टैबलेट देने की खोश्चनाश की गई अंतर के विद्यार्थी योगो ठीक है? मुख्यमंतरी के द्वारा प्रथान मंतरी कहां से वोल दिया ठीक है? विद्यार्थी योगो टेबलेट देने की कोश्चना की गई तो यह है मुख्यमंतरी अभिध्य योजना option no.1 सूची एक है राजसवा और सूची दो में राजसवा की सीटें ये प्रशन जो है पहले स्टेट पीसे में बड़ा पूछा जाता था सोले तक लेकिन सोले के बाद जो है बड़े दिनों में पूछा तो राजस्थान चुकि इतना बड़ा स्टेट है तो सबसे आदे सीटे होने चाहिए 12 सी सीटें राजसवा की गुजरात में 11 सीटे और करनाटक में 12 सीटे तो पहले का पहला हो जाएगा दूसरे का तीसरा हो जायगा तो यह हो जाएगा इसका अनुजाब बचा तो पंजाब में 7 सीटे 149 है second last question है जर्मदर के संदर में निम्न कितकत्नों में से कौन सा सही है नगरी करण जर्मदर को कम करने में सहयक है कि उचि सागशरता दर का निम्न कितकत सीधा संबंद कर देखे नगरी करण होगा ठीक है लोग अवेर होंगे नगरी करण होता तो क्या होते हैं थोड़े पड़े लिखे होते वे थे हर ठीक चीज़ों को समझते हैं अ में पूछते हैं future के बारे में तो बच्चे दो ही अच्छे ठीक है और उची साक्षरता हाई लिट्रेसी होगी ठीक है लिंका नुपात को समझेंगे यह सब चीज बिलकुल correct है दोनों के दोनों statement C है इसका अंसर अंधिम प्रस्टन है अमलेके तुमें से कौन सा दुई केरेवियन सागर में अवस्तित है अवस्तित नहीं है ठीक है नहीं बड़ा पूछा गया इस बार नहीं है तो केरेवियन सागर में ग्रेनाडा तो है मॉंट सेराट मॉंट सेराट भी है केरेवियन सागर में मडीरा मडीरा नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि मडीरा है अट्लांटिक ओश्यन में मडीरा कहां पर है अट्लांटिक ओश्यन में है मडीरा ग्रेनाडा केरेवियन में मॉंट सेराट केरेवियन एंगोईला केरेवियन तो यह 150 प्रश्ण थे ठीक है यूपी PCS प्रारम बिग परिक्षा 2021 इनको मिला लेज़ेगा इसकी आंसर की तो आती नहीं अथेंटिक वो आएगी जब पूरा रिजल्ट निकल जाएगा क्योंकि UPSC को फॉलर करने लगा यह भी वागि इस पेपर को देखकर जिसने पहली बा यूपी PCS में पूछे जाते हैं यूग के PSC की वितायारी करते रही है उसका वी एक्जाम जो है दिसंबर जनबरी किसी भी महीने हो सकता है वाकि हर वो चीज इंपोर्टेंट जो पहली है उसे एक आधा प्रश्ण मनता है कौन सा विदेश यात्री किधर गया कहां गया भा पीड हो जाते हैं तो हर दिन प्रक्टिस करते रहें से वल सर्विस्टेडी चैनल को फॉलो रखिएगा टेलिग्राम चैनल से जोड़े रखिएगा डेस्क्रेप्शन बॉक्स में उसका लिंक है धन्यवाद